इसरो के वैग्यानिक चंद्रियान 2K Lander की Crash Landing के बाद से ही चंद्रियान 3 की तयारी में जुट गए थे पहला साल Data Analysis और उसके Simulation के जरिये गड़बडियों को ठूंडने में बीता दूजरा साल उपकरणव टेक्नोलोजी में सुधार किया तीसरा साल केवल परिक्षणों में गुजरा संभावत गलतियों को जान बूच कर करके उनका परिणाम देखा फिर सॉफ्टवेर वा सेंसर में सुधार किया चौथा साल सभी प्रमुख केंद्रों के साथ बारीक समवन्य बीता बिते एक साल में LVM 3 की तीसरी उडान चंद्रयान 3 को आंध्यप्रदेश के हरी कोटा के स्पेस सेंटर से शुक्रवार दो बहर दो बच कर 35 मिनट पर लॉंच किया गया प्रांस दौरे पर गए पियम मोदी ने चंद्रयान 3 लॉंच की बथाई देते हुए फ्वीट किया वियम मोदी ने कहा चंद्रयान 3 ने भारत की अंतरिक्ष यात्रा में सांदार चाप्टर की शुरुवाद की है वियम मोदी ने कहा यह भारत के हर व्यक्ति के साथ चाईओं को छू रहा है वियम मोदी ने चंद्रयान 3 के लौंच से पहले फूईट कर कहा था भारत की स्पेस सेक्टर के शेत्र में 14 जुलाई 2023 की दारीक सुनहरे अक्षरों में लिखी जाएगी चांद की कक्षा की ओर प्रिस्थान आपको बता दे कि चंद्रयान 3 में एक लैंडर, एक रोवर और एक प्रॉपल्सन मॉड्यूल लगा हुआ है इसका कुल भार 3900 किलोग्राम है चंद्रयान 3 के लौंच को देखने के लिए कई स्कूलों के करीब 200 स्टुडेंट्स स्पेस सेंटर पर पहुंचे थे इस दोरान हजारों लोग स्पेस सेंटर पर मौजूद दिखे इस मिशिन में चंद्रयान का एक रोवर निकलेगा जो चांद की सतह पर उतरेगा और लूनर साउथ पोल में इसकी पोजीशिनिंग होगे चंद्रयान तीन ने की अपनी लॉन्चिंग के चार चरण सफलता पूर्वक पूरे कर लिये हैं इसरो के मताबिक चंद्रयान तीन प्रत्वी की निर्धारित कक्षा में पहुँच गया है जहां से वो चांद की कक्षा की ओर प्रिस्थान करेगा इसरो प्रमुक सोमनाथ ने कहा चंद्रयान तीन ने चांद की अपनी यात्रा शुरू करती है चंद्रयान तीन को शुब कामनाएं दें की आने वाले दिनों में वो चांद पर पहुँचे क्यों खास है चंद्रयान तीन मिशन दुनिया के जितने भी देशों ने अब तक चंद्रमा पर अपने यान भेजी हैं उन सभी की लैंटिंग चांद के उतरी ध्रोग पर हुई है चांद के दक्षणी ध्रोफ पर उतरने वाला चंद्रयान 3 पहला अंतरिक्ष मिशन होगा पहले चंद्रयान 2 को भी इश्रो ने चांद के दक्षणी ध्रोफ पर ही लैंड कराया था आखरी चंद मिनिटों में संपर्ख तूटने से मिशन नाकाम हो गया था इस बार मिशिन की सफलता के लिए नए उपकरण बनाई गए है मिशिन में अल्गोरित्म को बेहतर किया गया है चंद्रयान तीन मिशिन की लैंडिंग साइड को डार्क साइड ओफ मून कहा जाता है दरसल यह हिस्ता प्रत्वी के सामने नहीं आता विक्सित भारत बनने की दिशा में मिलेगी मदद रwn यह है झाल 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 मिशन से कई तरह के मौके खुल जाएंगे इन अपसरों से भारती अर्थ विवस्था को दोडने के लिए खुला रास्ता मिलेगा चांद पर खोज से जुड़ा या मिशन धर्ती पर जियो पॉलिटिक्स के लिहाद से भी बहुत खास है सफल होने पर या भारत को अमारिका, रूस और चीन के साथ दुनिया के सबसे शक्तिशाली देशों में खड़ा करतेगा देश और दुनिया में रहने वाले तकरीबन डेड़ अरब भारतियों के लिए वाकई 14 जुलाई 2023 का दन इतिहास के पन्नेवए दर्श होगा चंद्रियान 3 मिशन का सफलता पूर्वक प्रक्षेपण होते ही भारतिये खुशी के मारे उचल पड़े बारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन को इसकी काम्याबी का श्रेय जाता है अंतरिक्ष अभ्यानों में बढ़ेगी भारत की ताकत चंद्रियान 3 मिशन की सफलता भारत के लिए खेल पलट सकती है यह अंतरिक्ष अभ्यानों में भारत की ताकत को दिखाएगा अपल हुआ तो भारत भी इस क्लब में शामिन हो जाएगा। इस मिशिन के साथ बड़ा आर्थिक पहलू भी जुड़ा हुआ है। नीजी कंपनियों के लिए खुला अंतरिक्ष छेत। आंकडों के अनुसार भारतिय की स्पेस एकोनॉमी 2020 तक 9.6 अरब डॉलर की थी। अनुसार भी खुला है। बेश में 140 से जादा स्पेस टेक स्टार्ट अप है। इसमें स्कायरूट, सेट शेओर, दुरुव स्पेस और बेला ट्रिक्स जैसी कंपनियां शामिल है। यह ऐसी टेकनोलोजी बनाने पर काम कर रही हैं जनका रोजमर्रा के जीवन में इस्तमाल है। भारत की स्पेस सेक्टर में पैसा लगाने के लिए निवेशक ललायत है। स्पेस इंडास्ट्री में सरगार निजी सेक्टर का जादा पार्टिसिपेशन चाहती है। इसी मंसा से उसने भारती अंतरिक्ष नीती 2023 को मंजूरी दी है। या निजी सेक्टर के लिए भारत के अंतरिक्ष छेत्र में निवेश की संभावनाओं को बढ़ाईगी। जहां तक चंद्रियान तीन मिशिन की बात है तो इसकी सफल लैंडिंग भारत के लिए निरनायक पहल होगी। यह ना केवल देश को अंतरिक्ष खोज की दौड में बढ़त दिलाएगा, अलबता अर्थ ववस्ता में भी युगदान देगा। रोजगार के मौके पैदा करने से लेकर निजी निवेश में बढ़ोतरी और यहां तक की तकनीकी प्रगती तक में चंद्रियान तीन मिशिन भारती अर्थ ववस्ता के अलगलब पहलूं को बढ़ावा दे सकता है। एक्सपर्ड कहते हैं कि अगर चंद्रियान तीन मिशिन सफल हुआ तो यह उपलब्दी हासिल करने वाला भारत चौथा देश बन जाएगा। ऐसे निजी निवेश को बढ़ावा मिलेगा। गूगल जैसी कमपनिया पहले से ही भारत के स्पेस टेक स्टार्टप में निवेश कर रही हैं। ताजुक नहीं करना चाहिए अगर चंद्रियान तीन मिशिन की सफलता के बाद विदेशी कमपनियों के ओर से निवेश बढ़ जाए। इसके अलावा निजी छेत्र की बढ़ती भागिदारी से नए स्टार्टप वेवसाई और नौकरी के अफसर सामने आ सकते हैं। इससे आर्थिक विकास और इनोवेशन को बढ़ावा मिलेगा। भारत के स्पेस टेक एकोसिस्टम में तेजी से विकास हुआ है। इसने कोरोना की महामारी के बाद से पिछले कुछ वर्षों में हजारों नौकरियां पैदा की हैं। लेकिन पहले स्पेस एकोनोमी पर ध्यान ना देने की कारण संगर्श दना पड़ा है। आज इस शेत्र में ब्लू कॉलर और वाइट कॉलर तोनों तरह की लाखो नौकरियां पैदा करने की शम्ता है। शंद्रयान तीन मिशिन के कई उत्तेश यह हैं। चंद्रमा पर पता करेगा कि वहां का तापमान कैसा है। सता पर भूकंप कैसे और कितने आते हैं। वहां प्लाजमा एंव दुनिया से बधाई। इस सफल लॉंच की तारीव देश ही नहीं, दुनिया भर में हो रही है। भारत की सफलता पे कई देशों ने खुशी जाहिर की। अमारिका, जाबान, प्रिटेन और यूरोप के अंतरिक्ष एजेंसियों ने मिशिन के लिए इस रों को बधाई चीनी मीडिया, ग्लोबल टाइम्स ने भी चंद्रयान 3 के लॉंच का वीडियो शेर कर भारत की तारीव की। चंद्रमा पर सौफ्ट लैंडिंग करने की कोशिश करेगा। अगर भारत इस कोशिश में सफल हुआ तो चांद पर कंट्रोल्ड लैंडिंग करने वाला चौथा देश बन जाएगा। चंद्रयान 3 मून पर सौफ्ट लैंडिंग करने में सफल रहे। साथ ही रोवर सफलता पूर्वक अपने ओपरेशन को अंजाम दे। UK Space Agency ने ट्वीट कर कहा कि मन्जिल चांद है। इस रोगो चंद्रयान के सफल लॉंच के लिए बढ़ाई। 31 जुलाई तक Translunar Insertion चंद्रयान 3 अभी Solar Orbit यानी लंबे हाईवे पर यात्रा करेगा। 31 जुलाई को Translunar Insertion को पूरा कर लेगा। इसके बाद करीब साढ़े पांच दिनों तक चंद्रुमा की ओर यात्रा करेगा। चंद्रुमा की बाहरी कक्षा में वह पांच अगस्त के आसपास प्रवेश करेगा। यह गर्णाय तभी सही रहेंगी जब कुछ सामान इस्थिती में होगा। कोई तकनीकी गडबड़ी होने पर इसमें समय बढ़ सकता है। इसके बाद विक्रम लैंडर और प्रग्यान रोवर प्रोपलसन मॉड्यूल से अलग हो जाएंगे। सौ किलोमेटर की अंडाकार कक्षा में लाया जाएगा। 23 अगस्थ को डीबुस्ट यानी गती धीमी करने का कमांड दिया जाएगा। इसके बाद चंद्रयाम 3 चंद्रमा की सतह पर उतरना शुरू करेगा। इस रोग के मताबिक सब ठीक रहेगा तो इसकी सौफ्ट लैंडिंग से एक जाएगा। 23 अगस्थ की शाम 5 बच कर 47 मिनट पर वोगी। इस बार विक्रम लैंडर के चारो पैरो की ताकत को बढ़ाया गया है। नए सेंसर्स लगाए गए हैं, नया सोलर पैनर लगाया गया है। पिछली बार चंद्रयान 2 की लैंडिंग साइड का 6 त्रफल आधा किलोमेटर का चुना गया था। इस रो विक्रम लैंडर के वो मध्य में उतारना चाहता था, जिसकी वज़ा से कुछ सीम आये थी। इस बार लैंडिंग का 6 त्रफल 4 किलोमेटर से 1,5 किलोमेटर रखा गया है। इन गलतियों को सुधारने के लिए विक्रम के पास 96 मिली सेकेंड का समय होगा। इस बार विक्रम लैंडर में जादा ट्रैकिंग, टेलिमेटरी और कमांड एंटीना लगाए गए हैं। इस गलती की संभावना ना के पराबर है। है। Thank you, Team ISRO, for making India proud. And thank you, Honorable PM Narendra Modi Ji, for having made this possible by unlocking the gates of Sirihari Kota and enabling the India's space sector. You would recall, Honorable Prime Minister had very recently said, sky is not the limit. And living by his words, I think the Chandrayaan today has gone beyond the limits of sky to discover the unexplored horizons of the universe beyond. Ladies and gentlemen, this day today, the 14th of July, 2023, is also a day of vindication. Vindication of the dream that Vikram Sarabhai saw six decades ago. He might have been short of resources, but never short of confidence. We'll be right back. झाल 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 चांद का सफर 3 8 नवंबर 2008 चंद्रयान एक ने प्रक्षे प्रवक पर इस्थाफित होने के लिए चंद्र इस्थांतरन परिपत में प्रवेश किया 14 नवंबर 2008 चंद्रयान एक चंद्रमा के दक्षन ध्रुप के समेब दुरगटना ग्रस्त हो गया लेकिन उसने चांद की सता पर पानी के अड़ू के मौजूद्गी की पुष्टे गी 28 अगस्त 2009 इस रोक्यानुसार चंद्रयान एक कारिक्रम की समाप्ती हुई 22 जुलाई 2009 श्री हरी कोटा के 37 धवन अंतरिक्ष केंद्र से चंद्रयान दो का प्रक्षे पढ़ किया गया 20 अगस्त 2019 चंद्रयान 2 अंतरिक्ष यान चंद्रुमा की कक्षा में प्रवेश कर गया 2 सितंबर 2019 चंद्रुमा की ध्रुविय कक्षा में चांद का चक्कर लगाते वक्त लैंडर विक्रम अलग हो गया था लेकिन चांद की सता से 2.1 किलोमेटर की उचाई पर लैंडर का जमेनी स्टेशन से संपर्क तूट गया 14 जुलाई 2023 चंद्रयान 3 श्रीहरी कोटा के 37 धवन अंतरिक्ष केंद्र में दूसरे लॉंच पैट से उडान खरेगा 23-24 अगर्स्त 2023 इसरों के व्यग्यानिकों ने 23-24 अगर्स्त को चांद की सता पर सौफ्ट लैंडिंग की योजना बनाई है जिससे भारत इस उपलब्दी को हांसिल करने वाले देशों की फैरिस्त में शामिल हो जाएगा मनुष्य धर्ती का सर्वश्रेष्ट प्राणी है जो नया सोचता है और फिर उसे करके दिखाता है भारत भी अब लेट ही सहे लेकिन अंतरिक्ष एक्स्प्लोरेशन में सही दिशा में जा रहा है बता दें कि आने वाले दशकों में वैश्विक ताकत वही होगा जिसका अंतरिक्ष पर कबजा होगा सारी इंफॉर्मेशन टेक्नोलोजी, मोबाइल, मौसम या सब अंतरिक्ष से ही गवर्न है बविश्य में तो मनोश्य अंतरिक्ष में अपनी बस्ती बनाने की सोच रहा है भारत भी कम से कम सधे कदमों में इस दशा में आगे बढ़ रहा है Special Desk, K-News, India Special Desk, K-News, India Special Desk, K-News, India Special Desk, K-News, India